भजन सहीता चौतीस यहा के पास गया तब उसने मेरी सुन ली और मुझे पूरी रीती से निरभय किया। जिन्होंने उसकी और दृष्टी की उन्होंने जोती पाई और उनका मुह कभी काला न होने पाया। इस दीन जन्ने पुकारा तब यहुआ ने सुन लिया और उसको उसके सब कश्टों से छुडा लिया यहुआ के डर्वईयों के चारो और उसका दूद छावनी किये हुए उनको बचाता है परक कर देखो कि यहुआ कैसा भला है क्या ही धनी है वह पुरुष जो उसकी शरण लेता है हे यहुआ के पवित्र लोगों उसका भाय मानों क्योंकि उसके डर्वईयों को किसी बात की घटी नहीं होती जवान सीहों को तो घटी होती और वे भूखे भी रह जाते हैं परन्तों यहुआ के खोजियों को किसी भली वस्तू की घटी नहीं होगी हे लड़को आओ मेरी सुनो मैं तुमको यहुआ का भाय मानना सिखाऊंगा वह कौन मनुष्य है जो जीवन की इच्छा रखता और दीरखायू चाहता है ताकि भलाई देखे अपनी जीव को बुराई से रोक रख और अपने मुँख की चौकसी कर कि उससे चल की बात ना निकले बुराई को छोड़ और भलाई कर मेल को ढूंड और उसी का पीछा कर यहुआ की आँखे धर्मियों पर लगी रहती है और उसके कान भी उनकी दोहाई की और लगे रहते है यहुआ बुराई करने वालों के विमुख रहता है ताकि उनका स्मरन पृत्वी पर से मिटा डाले धर्मी दो हाई देते हैं और यहुआ सुनता है और उनको सब विपत्तियों से छुडाता है यहुआ टूटे मनवालों के समीप रहता है और पिसे हुँ का उध्धार करता है धर्मी पर बहुत से विपत्या पढ़ती तो है पर तो यहुआ उनको उन सब से मुक्त करता है वह उसकी हड़ी हड़ी की रक्षा करता है और उनमें से एक भी तूटने नहीं पाती दुष्ट अपनी बुराई के द्वारा मारा जाएगा और धर्मी के बैरी दोशी ठहरेंगे यहुआ अपने दासों का प्रांट मोन लेकर बचा लेता है और जितने उसकी शर्णागत हैं उनमें से कोई भी दोशी न ठहरेगा